आखिर क्यों डरें ज़िंदगी में क्या होगा, क्यों सोचते हो कि वक्त बुरा होगा। तुम बढ़ते रहो मंजिल की तरफ, कुछ भी ना मिला तो तजुर्बा तो होगा। ज़िंदगी साइंस की तरह होती है, जितने एक्सपेरिमेंट करोगे रिज़ल्ट उतने ही बेहतर मिलेंगे। दिमाग की फितरत ही कुछ ऐसी होती है कि वो भूतकाल में ही भटकता रहता है, और उससे भी बुरी बात, दिमाग हमेशा पुरानी और बुरी बातें ही याद करता है। ऐसा नहीं है कि आपके साथ सिर्फ बुरा ही हुआ है, कुछ अच्छा भी हुआ होगा, लेकिन याद हमेशा बुरी बातें ही आती हैं, आपको अफसोस करवाती हैं, आपको महसूस करवाती हैं। तो आप समझ जाइए कि आपका मन आपके साथ खेल रहा है। ये मन की फितरत होती है। और अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप समझ जाइए आप Over Thinking के शिकार हो गए हैं। खाली दिमाग शैतान का घर होता है और वो शैतान है नेगेटिव विचार, जिनका घर बन चुका है हमारा ये दिमाग। जिनको भूतकाल की चिंता नहीं होती, उन्हें भविष्य की चिंता लगी रहती है। आगे हमेशा बुरा ही होगा, ऐसी बातें मन में आती रहती हैं और ये चीज़ आपके लिए बहुत ख़तरनाक है। बिना कारण अधिक सोचना एक दीमक की तरह है जो आपके दिमाग को खोखला कर देता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप सोचना बंद कर दो, लेकिन पिछली गलतियों से सीखकर आगे से दोबारा अपनी गलती ना दोहराएं। लेकिन इतना मत सोचो कि आप कोई काम शुरू ही ना कर पाओ, और ये वो गलती है जो आजकल हर कोई कर रहा है। हम सब कुछ जानते हैं, फिर भी नेगेटिव विचारों में डूबे रहते हैं और हम ये भूल जाते हैं कि पहले हमारे साथ जो बुरा हुआ वो अच्छे के लिए ही हुआ। अभी जो बुरा लग रहा है, हो सकता है आगे जाकर लगे कि वो अच्छा ही था। ज़िंदगी को अगर समझना है तो पीछे मुड़कर देखो, और ज़िंदगी को अगर जीना है तो वर्तमान में देखो। अगर आप अपना जीवन खुशी से जीना चाहते हैं तो सोचने से से ज़्यादा काम पर ध्यान दीजिए। ताश के पत्तों से ताजमहल नहीं बनता, नदी को रोकने से समुंदर नहीं बनता। लड़ना पड़ता है ज़िंदगी से हर दिन, बैठे बैठे सोचकर कोई सिकंदर नहीं बनता।